जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes एप में और दोस्तो Self Study Classes यूटूब चैनल में ठीक है अगर आपने अभी तक Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया दोस्तों तो आप Play Store में सर्च कर लें Self Study Classes यहाँ पर हिंदी साहित का बहुत अच्छा और दोस्तों टिर्की कोर्स बि पहला डाउट से दोस्तों वो यह है स्वचंदता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था अब देखते हैं दोस्तों इस प्रस्ण में बहुत सारे लोग गलत करके आएंगे क्योंकि क्योंकि उनको पता है कि स्वचंता बाद की प्रबढ़ तक तो कुर मान ज तक हैं लेकिन सवचंता बाद सब्द का प्रियोग सबसे पहले किया था मुकुडधर पांडे ने अपन पढ़ते ना कि छाया बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया था मुकुडधर पांडे ने ऐसे सवचंता बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग भी स्रीधर पाठक को एक question आता है प्रिकृति का सुकुमार कभी किसे कहा जाता है प्रिकृति का चितेरा कभी कैसे कहा जाता है लोग लगा देते आखे बंद करके पंत है लेकिन एक question आता है कि प्रिकृति का उपासक कभी किसे कहा जाता है तब दोस्तों फिर भी लगा देते पं अब नहीं लगाना प्रिकृति का अपासक कभी स्रीधर पाठक स्वचंताबाद का प्रबर्तक स्रीधर पाठक है ना स्वचंताबाद सब्द का सबसी पहली प्रियोग किस ने किया मुकुट धर पांडे ने इन क्वेस्चनों को आपको बहुत अच्छी से पढ़ना है फूलों का गुच्छा रचना किसकी है भारतेंदू हरिस्चंद की लेकिन यहीं पर आपसे फूलों का कुर्ता पूछ लिया जाता तब भी आप कंफ्यूज हो जाते फूलों का कुर्ता यस पाल और जो फूलों का कुर्ता पहनेगा उसका यस बहुत होगा बहुत है ना यस होगा तो यह सपाल फूलों का कुड़ता यह सपाल फूलों का गुच्छा भारतेंदू हरिस्चंद इनको अपन को याद रख लिना है अब दोस्तों यह डाउट्स नमर अपन तीन हिंदी का प्रतम कभी कौन है अब यहां भी कई लोग कन्फूज हो जाती अगर आप से कभी कौन है तो उत्तर लगाती सरहपा है ना लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि हिंदी का प्रतम महा कभी कौन है तो आपको उत्तर लगाना है चंद वर्दाई ठीक है चंद वर्दाई आपका सही उत्तर होगा हिंदी का प्रतम महा कभी पूचा तो चंद वर्दाई हिंद अंगला है योगधार की रचनाकार कौन है योगधार अब यहां से दो रचना आती है दोस्तो एक तो पूछी जाती है योगधार और दूसरी पूछी जाती योगधारा अब इनको अपको दोस्तो क्या करना है अच्छे से पढ़ देना है योगधारा बोले योग की धारा में नांग बहे गया, कौन बहे गया, योग की धारा में, योग की धारा में नांग बहे गया, तो याद रख्टी ना, तो योग की अगर धारा आकी मत्रा लगी हो, धारा की बात हो, तो उत्तर हो जाएगा नागरजुन, और धार की बात हो, तो सोहनलाल दुवेदी, योग धार, योग धार के लिए का कौन है शोहनलाल दुवेदी योग धारा के लिए का कौन है नागरजुन ठीक है तो दौनों चीज़े के लिएर योग धार पूछा जाएगा तो आप क्या लगाओगे शोहनलाल दुवेदी योग धारा पूछा जाएगा तो आप क्या लगाओगे और बैदनात दुवेदी आपको पता है किसका नाम था उपनाम हजारी प्रसाथ दुवेदी का उपनाम भी बैदनात दुवेदी था है ना ये भी याद रखेंगे तो आपने क्या याद किया योगधारा, नागरजुन, योगधार, चोहनलाल, दोवेदी, केलियर, अंगला डाउटस, अंगला डाउटस से समाई देउता के रचनाकार कौन हैं, तो आप सीधे सीधे question लगाना, बताईए, अगर आपको बनता है तो उत्तर जरू बताएं, शमाई देउता के रचनाकार क साहत देउता के रिचनाकार कौन है अब दोस्तों ये साहत देउता की क्या है निबंद है और ये निबंद किसका है मैंने आपको कई बार बताया कि साहत देउता को माखन खवाना है और समय देउता है इसलिए लोग नरेश बन जाते हैं पुले वो नरेश बन गया पुले समय देवता है है ना तो समय देवता की लंबी कविता है दोस्तों किसकी नरेश महता की और साहत देवता की रिचनाकार कौन है माखल लाल चुतरवेदी confusion है confusion confusion ही होना समय देवता नरेश महता और साहत देवता माखलाल चत्रवीदी इन प्रशनों को बहुत अच्छे तरीके से ढंग से पढ़ना है दोस्तों हमेशा पूछे जाती है सेसन दोस्तों अपना हमेशा चलेगा doubts वाला जहां जो प्रशनों में doubts होंगे वो हम दरंतर दोस्तों ले सकते हैं purchase कर सकते हैं उस course में अडवीसर ले सकते हैं अपनी तयारी बहुत अच्छी कर सकते हैं तो वीडियो को like करना है share करना है और दोस्तों subscribe कर लेना है चैनल को bell icon को जरू दबाएं तक information आप तक महुंचे तो आजके इस वीडियो के लिए बस इतना ही जय ह हुआ हुआ है